हेलो प्रेंज, क्यात्य है आप सब्सक्राइब, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मेरे बच्चे की जो बेबी गर्ल था फिरस्ट परिगनेंसी में उसके कितनी थी और अब सेकिन्ड परिगनेंसी है उसमें कितनी है और साथ में शेयर करूंगी आपके साथ जाएब क्राउं प्लानेट से भी बॉस गएस किया जा सकता है कि आपके होने वाला बच्चा जो जेन्डर ठीक है आप जस्ट नॉलेज के लिए दीखिए जस्ट एंटर्टिन्मेंट के लिए दीखिए अब आप देख सकते हूं कि मेरी जो पहली प्रेग्नेंसी है 2019 में उसमें भी सिंगल गैसेशनल जो सेक है और उसका जो क्राउंड रम प्लेंट है वह है 3.72 प्रेग्नेंसी है टैन डेज स्वाली टैन वीक्स फोर डेज की ठीक है लेंथ जो बहुत ही कम है पहुने चार सेंटिमीटर ठीक है मीन्स नियरली फोर एमेम अगर सेंटिमीटर मे अब मैं बात करहूं इस सेंटिमीटर में है जो जो एक्राउंड रम प्लेंट है वह और रहे है उसक्स पॉइंट इस तुड़ी देख़्िए च्ञैन रम प्लेंट है जो 6.42 सेंटिमीटर में और प्रेग्नेंसी है 12 Would 6 days means 13 week की कह सकते हैं डाई week जो जादा है उद्धर भी 10 weeks और 4 days से ठीक है 11 week के near about है और यह 13 week के near about है ठीक है तो इसके according देखे तो crown drum plant यहां पर पॉने 7 cm है काफी जादा है और सभी का यही कहना है कि अगर crown drum plant थोड़ा जादा हो तो हम कैस कर सकते हैं कि बेबी बॉई होने वाला है ठीक है 12.6 week की है देखिए वीक भी तो जादा है यहां पर यह भी देखना चाहिए तो हम पक्का तो नहीं कह सकते कि यह सही है जा गलत है ठीक है तो बस यह पताए कि crown drum plant अगर 6.42 cm आ रही है थाटीन वीक में के नियर बाउट तो जी बिल्कुल सही है बच्चा बिल्कुल है बच्चा बिल्कुल सेफ हैं उसकी ड्याल्मेंट बहुत अच्छी हो रही है इससे यह कह दूं के बेबी बॉय होगा जब बेबी गल होगी तो यह गलत होगा मेरी यह भी किसी के लिए भी यह सोचना गलत होगा होप सो आप देंडरस्टन करेंगे कि यहां पर हमें यह नहीं सोचना चाहिए बस यहीं में मोटू है अल्ट्रसांट का कि बच्चा हेल्दी है इसकी डेवलाप्मेंट अच्छी हो रही है कि नहीं अगर बात करूं फैटल 148 थी पहले और अब 157 पर मिनिट आ रही है हाटपीट तो हर बच्चे की जो फर्स्ट अल्रसाउंड है उसमें 140 प्लस ही आएगी आप किसी भी बच्चे की चेक पर लेजिए यूट्यूब पर पहुत सारी वीडियो से वह देख लीजिए हर किसी बच्चे की ऐसी ही आएग thank you for watching my media friends thank you